साथियों नमस्कार, मैं हूं दलवीर सजवान और एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का DEDICATION Hub के इस weekly current affairs सेशन में। तो साथियों, कुछ समय से जो आपका ये weekly current affairs सेशन है ये आपको वीकली प्रोवाइड नहीं करवाया जा रहा है, बल्कि इसके बदले पंद्रह पंद्रह दिन में प्रोवाइड करवाया जा रहा है। इसके पीछे भी कुछ रीजन है। रीजन ये है कि उत्तराखण्ड पहले एक छोटा स्टेट है, पहले मुझे इनफ टाइम मिल जाता था एक हफ्ते का कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट न्यूज हो सकती है उनको कलेक्ट करने के लिए, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते आपके लिए ये मैटर मिलना थोड़ा मुश्किल हो गया है। तो अब इसमें थोड़ा टाइम लग रहा है और पंद्रह पंद्रह दिन का समय लग रहा है। तो साथियों, जब तक नॉर्मल कंडीशन फिर से स्टेबल नहीं हो जाती है तब तक आपको ये पंद्रह पंद्रह दिन का ही करंट अफेयर सेशन देखने को मिलेगा। उसके बाद मैं फिर से इसको weekly current affair सेशन जैसे कि आपका पहले चलता था वैसे ही चलाना स्टार्ट कर दूंगा। तो चलिए यार, इसमें देर नहीं करते हैं और इस सेशन को आप शुरू करते हैं।
तो साथियों, पहला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन के सामने है कि स्वरोजगार योजना चलाने वाला उत्तराखण्ड देश का कौन सा राज्य बना है। तो साथियों, जैसे कि मैंने आपको डिटेल वीडियो में बताया था कि स्वरोजगार योजना चलाने वाला उत्तराखण्ड देश का पहला राज्य बना है और उस योजना की घोषणा उत्तराखण्ड सरकार द्वारा 28 मई 2020 को की गई। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि स्वरोजगार योजना उत्तराखण्ड सरकार के द्वारा कब से शुरू की गई थी, तो 28 मई 2020 से शुरू की गई थी, जिसके अंतर्गत दो क्षेत्र यानी कि विनिर्माण क्षेत्र और सेवा क्षेत्र में ऋण उपलब्ध करवाया जाएगा। और डिटेल वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बता चुका हूं कि किस तरीके से आप इस ऋण के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ। अब साथियों, नेक्स्ट फैक्ट जो आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा है कि हर की पैड़ी का जीर्णोद्धार किसके द्वारा करवाया गया था। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बार बार यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा कई एग्जामों में आपसे पूछा भी गया है। तो अकबर के सेनापति मानसिंह के द्वारा करवाया गया था। अब जान लेते हैं इसके बारे में कुछ अदर फैक्ट भी कि निर्माण इसका राजा विक्रमादित्य ने करवाया था और अपने भाई भर्तृहरि की याद में यहाँ पर हर की पैड़ी का निर्माण विक्रमादित्य के द्वारा करवाया गया था और इसीलिए इसको यहाँ पर भर्तृहरि की पैड़ी भी कहा जाता है। इसके अलावा दोस्तों, भर्तृहरि के द्वारा यहाँ पर दो ग्रंथ नीति शतक और वैराग्य शतक की रचना भी की गई थी। और हाल ही में सुर्खियों में क्यों है ये, तो हाल ही में जो हरिद्वार के सांसद हैं रमेश पोखरियाल निशंक, इनके प्रयासों से हर की पैड़ी का पुनः जीर्णोद्धार करवाया जा रहा है और इसमें इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा इस प्रोजेक्ट में 32 करोड़ रुपए की धनराशि लगाई जा रही है। तो आजकल सुर्खियों में है, इसलिए इंपॉर्टेंट आपसे ये क्वेश्चन हो जाता है, किसी भी फॉर्म में आपसे ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ। तो साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन के सामने है कि उत्तराखण्ड के किस स्थान पर देश का पहला लाइकेन पार्क खोला गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रिसेंट में है, तो ये मुनस्यारी पिथौरागढ़ में खोला गया है। यह गार्डन उत्तराखण्ड के मुनस्यारी में खोला गया है और यह 27 जून 2020 को बनकर तैयार हो गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, इसको आपने नोट डाउन कर लेना है। इसके अलावा लाइकेन के बारे में अदर फैक्ट भी जान लेते हैं कि पादप जगत में थैलोफाइटा प्रकार की एक वनस्पति है जो विभिन्न प्रकार के आधारों, वृक्ष की पत्तियों, छाल, तनों, प्राचीन दीवारों, भूतल, चट्टानों और पत्थरों पर 5000 मीटर की ऊंचाई तक उगता है। और आपको पता है दोस्तों कि यह जो पार्क है यह डेढ़ एकड़ में फैल रखा है और हाल फिलहाल में यहाँ पर 80 प्रजातियों का संरक्षण किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एक डिटेल वीडियो भी इस पर बना चुके हैं, अगर आपने अभी तक उसको नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को एक बार जरूर देख सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ।
तो साथियों नेक्स्ट फैक्ट जो आपकी स्क्रीन के सामने है कि हाल ही में किस खिलाड़ी को उत्तराखण्ड क्रिकेट टीम का कोच बनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? वसीम जाफर। जी हाँ दोस्तों, वसीम जाफर वही खिलाड़ी हैं जिन्होंने सर्वाधिक घरेलू मैच खेले हैं और सर्वाधिक घरेलू मैचों में रन बनाने वाले खिलाड़ी भी कौन हैं? तो वसीम जाफर ही आपके। इन्हें 23 जून 2020 को उत्तराखण्ड क्रिकेट टीम का एक वर्ष के लिए कोच बनाया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दोस्तों अदर फैक्ट में CAU यानी कि क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ उत्तराखण्ड यानी कि उत्तराखण्ड में क्रिकेट गतिविधियों को संचालित करने वाली संस्था, इस संस्था को 14 अगस्त 2019 को बीसीसीआई के द्वारा मान्यता प्राप्त हुई थी। और दोस्तों एक डिटेल वीडियो भी इस पर बना चुके हैं जिसमें उत्तराखण्ड क्रिकेट, CAU और उत्तराखण्ड क्रिकेट टीम के बारे में बहुत सारे फैक्ट आपको बताए गए हैं, तो आप एक बार उस वीडियो को भी जरूर देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ। तो साथियों नेक्स्ट फैक्ट जो आपकी स्क्रीन के सामने है कि किस स्थान पर आदिगुरु शंकराचार्य जी का समाधि स्थल मौजूद है, तो आंसर हो जाएगा आपका केदारनाथ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आजकल सुर्खियों में क्यों है? तो दोस्तों 2013 में केदारनाथ आपदा आई थी और उसके 7 वर्ष कंप्लीट हो चुके हैं। एक डिटेल वीडियो भी आपके लिए यहाँ पर प्रोवाइड पहले भी करवाई जा चुकी है, अगर आपने अभी तक उसको नहीं देखा है तो एक बार उसको जरूर देख लेंगे। केदारनाथ आपदा से रिलेटेड संपूर्ण महत्वपूर्ण फैक्ट आपको उसमें जानने को मिलेंगे। तो दोस्तों केदारनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार आदिगुरु शंकराचार्य जी के द्वारा यहाँ पर करवाया गया था और यह मंदिर खर्चाखंड, भरतखंड और केदारखंड शिखरों के मध्य स्थित है। इसके अलावा दोस्तों अदर फैक्ट में मंदिर का रक्षक देवता आपका भैरव देवता है और मंदिर निर्माण की जो आपकी शैली है यह आपकी कत्यूर शैली है। और आपके लिए भी यहाँ पर एक क्वेश्चन है दोस्तों कि केदारनाथ मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट फैक्ट जो आपकी स्क्रीन के सामने है कि हाल ही में किसने कुमाऊं आईजी का पदभार ग्रहण किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कुमाऊं आईजी का जो पदभार संभाला है ये अजय रौतेला जी ने संभाला है और इससे पहले अजय रौतेला जी गढ़वाल के आईजी थे और अभिनव कुमार को गढ़वाल आईजी का यहाँ पर पदभार दिया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं आपके लिए कि गढ़वाल आईजी कौन है, तो ये आपके अभिनव कुमार है और कुमाऊं आईजी कौन है, तो अजय कुमार रौतेला है। तो आपके लिए भी यहाँ पर एक क्वेश्चन है दोस्तों कि इस समय उत्तराखण्ड के पुलिस महानिदेशक कौन है, तो आपने कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताना है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ। तो साथियों नेक्स्ट फैक्ट जो आपकी स्क्रीन के सामने है कि किस तिथि को प्रसिद्ध जागेश्वर मंदिर कपाट खोले गए हैं। तो दोस्तों 1 जुलाई से स्थानीय लोगों के लिए यहाँ पर जागेश्वर धाम के कपाट खोल दिए गए हैं और जागेश्वर मंदिर जो समूह आपका पड़ता है ये आपका अल्मोड़ा में पड़ता है और कौन सी नदी के तट पर स्थित है, तो जटागंगा नदी के तट पर स्थित है और यह 124 छोटे बड़े मंदिरों का एक समूह है जिसका निर्माण कत्यूरी राजा शालिवाहन ने करवाया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये भी हो जाता है कि किसके द्वारा जागेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया गया था, तो कत्यूरी राजा शालिवाहन के द्वारा करवाया गया था। इस मंदिर समूह का जो सबसे प्राचीन मंदिर है यह है आपका महामृत्युंजय मंदिर और जो सबसे विशाल मंदिर है यह है आपका दिनदेश्वरा मंदिर। तो ये सारे fact exam point of view से दोस्तों इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो आप इन्हें जरूर नोट डाउन करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ।
तो साथियों, नेक्स्ट फैक्ट जो आपकी स्क्रीन के सामने है कि सरस्वती व मंदाकिनी नदी पर पुल का निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है। तो दोस्तों, इन पुलों का नाम भी सरस्वती पुल और मंदाकिनी पुल होगा, आपको थोड़ा ये भी ध्यान रखना है। और कहाँ पर किया जा रहा है तो केदारनाथ में किया जा रहा है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था कि 16-17 जून 2013 में केदारनाथ में एक भयानक आपदा आई थी और उसके बाद यहाँ पर जो मरम्मत का कार्य है बहुत तेज़ी से किया जा रहा है और उसी में जो आपका ये सरस्वती पुल है और मंदाकिनी पुल है इनको यहाँ पर बनाया जा रहा है। तो ये जो पुल हैं भैरवनाथ और गरुड़ चट्टी को जोड़ने के लिए बनाए जा रहे हैं और जो इनकी लंबाई होगी वो 30 मीटर निर्धारित की गई है। तो, तो साथियों, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए फैक्ट इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो आप इनको नोट डाउन जरूर कर लेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट फैक्ट की तरफ। तो साथियों, अंत में हम बात कर लेते हैं उत्तराखण्ड प्रवेश एवं रोजगार संबंधी जानकारियों के बारे में। तो दोस्तों, आपको पता है कि 11 जून 2020 को पशुधन प्रसार अधिकारी के एक सौ उनचास पदों पर विज्ञप्ति जारी की गई थी और आवेदन पत्र भरने और शुल्क जमा करने की जो अंतिम तिथि थी ये 29 जून तय की गई थी, लेकिन यह तिथि अब बढ़ा दी गई है, 9 जुलाई 2020 तक कर दी गई है। तो जिन भी साथियों का अभी तक किसी भी रीजन से फॉर्म फिल नहीं कर पाए थे वो, तो वो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। 9 जुलाई 2020 इसकी लास्ट डेट है, ध्यान रखिए और जल्दी से जल्दी आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, जो 746 पद हैं कनिष्ठ सहायक, वैयक्तिक सहायक और डाटा एंट्री ऑपरेटर और अन्य विभागों में, तो इनकी जो आपकी लास्ट डेट है ये आपकी 23 जुलाई को ख़त्म हो रही है। तो अब अगर आपने अभी तक इसका आवेदन नहीं किया है तो आप इसके लिए भी आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, कल ही एक विज्ञप्ति जारी की गई थी कि सात सौ चौंसठ पद नए सृजित किए गए हैं यूजेवीएनएल, पिटकुल और यूपीसीएल जैसे डिपार्टमेंट में, तो आप इनके लिए भी आवेदन कर सकते हैं। तो बहुत जल्दी आपको ये विज्ञप्ति भी दिखने वाली है। तो साथियों, ये था आपका 15 दिन का उत्तराखण्ड करंट अफेयर्स कि क्या-क्या उत्तराखण्ड समसामयिकी घटनाक्रम उत्तराखण्ड के लिहाज से घटित हुआ है। अगर दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिए और चैनल पर नए आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो सेशन में।